नमस्ते मित्रों, आपका अभिनंदन करता हूँ। सबसे पहले तो मैं दिनेश एक सौ इक्यानवे AGCR ENCLAVE के दिल्ली 92 के पे लानत भेजता हूँ। सबसे पहले उस पर मैं लानत भेजता हूँ जो मेरे फादर को गलत और गुंडे बाडो पतंग वाले को ठीक बताता है। अब मैं इस ऑटो रिक्शा से संबंधित एक घटना का ज़िक्र करता हूँ। वैसे तो बहुत घटनाएँ हैं। ये गुंडे बाडो पतंग वाले ने खरीदा था, माँ ने सोना बेच के उसको दिलवाया था पिताजी से छुपकर। हाँ, तो मेरा एमएससी फिजिक्स का एग्ज़ाम था दूसरे दिन नौ बजे। तो पहले दिन पौने नौ बजे के करीब रात को मैं दूसरी मंजिल पे जीने में पढ़ रहा था। तो नीचे से अचानक ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आई। सुनने की कोशिश करी तो सुना कि गुंडा बाडो पतंग वाला माँ बापों को बुरी बुरी गालियाँ दे रहा है ज़ोर से। कोई उसने पंद्रह मिनट गालियाँ दी, फिर उसने चीख कर मुझे बुलाया। हम लोग तो जड़ खरीद गुलाम थे, जब माँ बाप ही दुम दबाकर भाग रहे हैं तो हमारा क्या अस्तित्व। तो मैं नीचे आया तो उसने कहा मेरे को और मेरे से बड़े भाई को, जो मेरे से तीन साल बड़ा था, ऑर्डर दिया कि वो ऑटो रिक्शा वहाँ छुड़ाया है। वो जगह कोई ढाई किलोमीटर दूर थी हमारे घर से, तो उसको तुम ले आओ खींच के। वैसे तो उसने एक दिन लग के स्कूटर नहीं चलाया, पर आवारगी करने गया होगा तो ख़राब हो गया, तो वहाँ छोड़ाया। तो हम दोनों भाई उसको खींच के घर में लेके आए। अब मेरा एग्ज़ाम कल नौ बजे एमएससी फिजिक्स का, और रात को मैं इसको स्कूटर खींच के ला रहा हूँ। मेरे में इतना परिश्रम करने के बाद क्या ताकत रही होगी कि मैं पढ़ाई कर सकूँ। आप समझ सकते हैं, जो भी स्टूडेंट रहा होगा अच्छा स्टूडेंट। खैर किस्मत से मेरी फर्स्ट डिवीज़न आ गई, मैं हो गया उत्तीर्ण। पर ये हैं गुंडे बाडो पतंग वाले के कारनामे। एक घटना मैंने बताई है इस ऑटो रिक्शा से कनेक्टेड बस। और उसको ये दिनेश 191 AGCR ENCLAVE Delhi 92 का उस गुंडे बादो पतंग को कहता है वो ठीक है, और मेरे फादर को गलत बात है बताता है। मेरे फादर उसके फादर से अकल, शक्ल, बातचीत और इज्जत में कहीं ऊंचे हैं, <coughs> कहीं ऊंचे हैं। उसके जैसे हजारों को मैं अपने फादर पे कुर्बान करके फेंक सकता हूँ। ये है वो दिनेश जो उसको हीरो बनाया, उस गुंडे बाडो पतंग वाले को।
लानत भेजता हूँ उस पर मैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आपने मुझे अपना कीमती वक्त दिया। धन्यवाद। Good night.